हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं TATA POWER के स्टॉक के बारे में। देखिए TATA POWER में जो आज तेज़ी आती हुई देखने को मिली, ये मैंने आपको कल भी कहा था कि देखिए जब गिरावट हो रही है, जो गिरावट हुई है उसका कारण क्या है वो ढूंढिए। एंड देखिए जैसे आज मार्केट रिकवर करके गया वैसे स्टॉक में जिस प्रकार की तेज़ी बनती हुई देखने को मिली आउटस्टैंडिंग है। चार से पाँच परसेंट TATA POWER का एक दिन में बढ़ना, याद रखिएगा ये एफ एन ओ का स्टॉक है। जब भी एफ एन ओ के स्टॉक पाँच से दस परसेंट की या फिर कहूँ मैं पाँच परसेंट से आसपास की तेज़ी दिखा देते हैं, वो एक बहुत बढ़िया तेज़ी होती है। और आज भी दोस्तों TATA POWER में आपको देखने को मिलेगा एक शानदार तेज़ी आती हुई देखने को मिली। तो यहाँ पर जो होता हुआ देखने को मिला है वो डेफिनेटली सही है। एंड देखिए कल जिन्होंने जिन्होंने भी देखिए गिरावट में खरीदा वो डेफिनेटली देखिए आज अच्छे खासे प्रॉफिट में बैठे होंगे। बट अभी तो देखिए यहाँ पर मुझे लगता है कि मार्केट की रिकवरी चालू हुई है, ये रिकवरी आपको थोड़ी-थोड़ी और बढ़ती हुई देखने को मिलेगी। होप सो देखिए मार्केट कल भी बढ़िया रहे, because कल तो हमारे मार्केट बंद है, लेकिन उसका एक इफेक्ट जरूर आता हुआ देखने को मिलेगा। बट और भी आगे काफ़ी कुछ अभी होता हुआ आपको देखने को मिलने वाला है। तो इस वीडियो में बात करेंगे TATA POWER के एक नया टारगेट के बारे में। एक नया टारगेट निकल के आया एक बड़े एक्सपर्ट के द्वारा, क्या टारगेट है उसको भी हम देखिए देखेंगे। और 39 मिलियन का एक कमाल हुआ है, क्या 39 मिलियन का कमाल हुआ है वो आपको आगे वीडियो में पता चलेगा। और बात करेंगे ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जैन, कल तो देखिए जैसे मैंने कहा मार्केट बंद है 26 को, कल हमारे यहाँ पे रिपब्लिक डे, तो रिपब्लिक डे के अवसर पर देखिए मार्केट आपको देखने को मिलेगा, कामकाज करता हुआ देखने को नहीं मिलने वाला है। बट ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जनवरी यानी ट्यूसडे का टारगेट, माफ़ कीजिएगा थर्सडे का टारगेट क्या रहता हुआ देखने को मिल सकता है। और याद रखिएगा ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जैन इंपॉर्टेंट भी क्यों है, because याद रखिएगा उस दिन एक्सपायरी भी है। ओके, ये मंथली एक्सपायरी है, वीकली एक्सपायरी नहीं है, मंथली एक्सपायरी है। तो क्या होता हुआ देखने को मिलेगा, वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा फ्रेंड। चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करके आप जरूर जाइएगा। तो फ्रेंड्स देखिए TATA POWER में अगर अभी आप देखेंगे तो डेफिनेटली आज एक बहुत बढ़िया रिकवरी आती हुई देखने को मिली। स्टॉक क्लोजिंग चार परसेंट से ऊपर देखे गया है। ओके, एंड लास्ट अगर आप फाइव डेज में देखते हैं, लास्ट फाइव डेज में देखते हैं तो अनडाउटेडली देखिए स्टॉक ने यहाँ पे आपको एक गिरावट दिखाई, लेकिन रिकवरी दमदार है। कल भी देखिए एक ही बात आपको कही थी कि मार्केट आपको गिरता हुआ देखने को मिला, इसलिए प्रेशर क्रिएट हुआ है। स्टॉक के अंदर ऐसा कुछ भी देखिए मूव आता हुआ देखने को नहीं मिला है जो उस कुछ न्यूज़ के बेसिस पे आया है। ये पूरा मार्केट देखिए अगर इतना तेजी से स्लिप करेगा देन अनडाउटेडली स्टॉक भी आपको स्लिप करता हुआ देखने को मिलेगा। लेकिन आज देखिए मार्केट में कोई बहुत बड़ी तेज़ी भी नहीं थी। हाँ, वो आखिरी के एक घंटे में बहुत बड़ी तेज़ी बनती हुई देखने को मिली, बट स्टॉक पूरे दिन बढ़िया कामकाज कर रहा था जब मार्केट लाल निशान में कारोबार कर रहा था तब भी। तो यही देखिए स्ट्रेंथ शो करता है, इसलिए देखिए TATA POWER आपको लगातार मैं सजेस्ट करता हुआ देखने को मिल रहा हूँ, because stock के अंदर देखिए दम है और यहाँ से ये डेफिनेटली और भी आगे जाता हुआ देखने को मिलेगा, इसके अंदर कोई डाउट नहीं है। लेकिन जैसे मैंने आपको शुरुआत में कहा था कि एक बहुत बड़ा धमाका होता हुआ देखने को मिला है। किसका धमाका होता हुआ देखने को मिला है? वॉल्यूम्स का धमाका होता हुआ देखने को मिला है। आज की वॉल्यूम अनडाउटेडली मैसिव है।
तो देखिए जो आज वॉल्यूम आती हुई देखने को मिली है, ये पूरी 39 मिलियन की वॉल्यूम आती हुई देखने को मिली है। 39 मिलियन यानी 3 करोड़ के आसपास की वॉल्यूम, 3 करोड़ नहीं ऑलमोस्ट अगर आप देखेंगे सिर्फ 6 लाख की कम है, यानी ऑलमोस्ट 4 करोड़ की वॉल्यूम दोस्तों आपको स्टॉक के अंदर आज एक दिन में आती हुई देखने को मिली है। दो सौ चालीस पिचासी का आज का डे हाई था, दो सौ इकतालीस रुपये के ऊपर नहीं जा पाया, बट मुझे लगता है कि आसानी से काफ़ी आसानी से देखिए स्टॉक इसके ऊपर भी निकलता हुआ देखने को मिल जाएगा। हाँ, आखिरी में अगर आप देखते हैं तो सेलिंग ऑर्डर्स डेफिनेटली आते हुए देखने को मिल रहे हैं आठ हज़ार नौ सौ सत्तर के, बट ज़्यादा नहीं है, कोई बड़ी बात नहीं है बिकॉज स्टॉक काफ़ी ज़्यादा वॉल्यूम दिखाता है। तो आठ नौ हज़ार की अगर यहाँ पे कोई आपको सेलिंग ऑर्डर्स नज़र आ रहे हैं तो वह एज सच कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन आज की डिलीवरी कितनी है? आज की डिलीवरी बहुत बढ़िया है, सेवनटीन परसेंट के आसपास की डिलीवरी यानी ऑलमोस्ट सिक्सटी फोर लाख की। लेकिन ये जो पूरा आपको देखने को वॉल्यूम का डिलीवरी दिख रहा है ये सिर्फ तीन बजे तक का है, उसके बाद का अभी तक अपडेट नहीं हुआ है। लेकिन इसके बाद अपडेट होता है तो मुझे लगता है कि आराम से ट्वेंटी परसेंट के अबाव आपको जाता हुआ देखने को मिलेगा। एंड क्योंकि एफ एन ओ स्टॉक है तो डेफिनेटली देखिए ट्वेंटी परसेंट के ऊपर अगर चले जाती है तो ये बढ़िया आपको डिलीवरी होती हुई देखने को मिलती है। अब देखिए जैसे मैंने कहा था शुरुआत में कि देखिए एक नया टारगेट निकल के आया है TATA POWER का, क्या वो टारगेट है, चलिए सबसे पहले इसके ऊपर नजर डाल लेते हैं। तो देखिए क्या है, स्टॉक पिक्स फॉर बजट 2022, ये जो सारी पिक्स दी जा रही है ये सिर्फ बजट के लिए दी जा रही है और इसमें सबसे ऊपर जो नाम आपको देखने को मिलेगा वो है TATA POWER का, और ये दिया है रवि सिंह ने जो शेयर इंडिया से बिलोंग करते हैं। तो देखिए यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो TATA POWER का नया टारगेट आता हुआ देखने को मिला है और उनका मानना है कि जिस प्रकार से यहाँ पर मार्केट के अंदर एक बढ़िया फिर से तेज़ी होती हुई देखने को मिल रही है, इसमें सबसे बढ़िया जो आपको सेक्टर चलता हुआ देखने को मिल सकता है वो पावर सेक्टर चलता हुआ देखने को मिल सकता है। और इसमें देखिए बीच TATA POWER के लिए नए टारगेट्स निकल के आए। इन्होंने क्या कहा है, Tata Power Anticipating some announcement for the power sector, Singh say one can buy this Tata Group share for the target of 270 before budget. याद रखिए दो सौ सत्तर रुपये आ सकता है बजट से पहले, यानी एक फरवरी से पहले, वन फेब से पहले आपको दो सौ सत्तर रुपये के टारगेट आते हुए देखने को मिल सकते हैं। यानी आप देख लीजिए रिटर्न कितना आसानी से आपको मिलता हुआ देखने को मिलने वाला है। एंड सबसे बड़ी बात क्या है कि देखिए लोग इसके ऊपर क्यों इतना बुलिश हो रहे हैं, बिकॉज देखिए स्टॉक के अंदर यहाँ पर मोमेंटम बहुत तेज़ी से बनता हुआ देखने को मिल सकता है। एंड सबसे बड़ी बात क्या है कि पावर सेक्टर के ऊपर जिस प्रकार के अनाउंसमेंट्स का देखिए लोग पूरा इंतजार कर रहे हैं वो डेफिनेटली फ्रेंड्स काफ़ी बड़ा रहता हुआ देखने को मिल सकता है। एंड इस बार का देखिए मुझे बजट लगता है कि अच्छा आना चाहिए। डेफिनेटली देखिए मार्केट में कुछ खबरें थी जो कहा जा रहा था कि पॉपुलिस्ट बजट रहता हुआ देखने को मिल सकता है, सरकार जो कॉर्पोरेट पूरी कॉर्पोरेट वर्ल्ड है उनको थोड़ा सा पीछे रख सकती है एंड ज़्यादा लोगों के बारे में सोच सकती है। बट मुझे लगता है कि ऐसा कुछ होता हुआ देखने को नहीं मिलेगा बिकॉज एज सच बजट जब भी निकल के आता है तो देखिए वो पूरी मार्केट के लिए होता है और मार्केट के लिए होता है तो डेफिनेटली देखिए Tata Power is also one of the most important companies जो पावर सेक्टर से बिलोंग करती है। एंड अगर पावर सेक्टर के लिए कुछ अच्छी खबर निकल के आएगी तो अनडाउटेडली TATA POWER भी उस पर रिएक्ट करता हुआ आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा।
सो फ्रेंड्स अब बात करते हैं TATA POWER के टारगेट के बारे में। अब देखिए शुरुआत में मैंने आपको कहा था कि ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जैन जो डेट रहने वाली है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। इंपॉर्टेंट क्यों रहने वाली है? बिकॉज याद रखिएगा ट्वेंटी सेवेंथ को है monthly expiry. Monthly expiry friend जब भी आपको ये वर्ड सुनाई दे याद रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट दिन होता है। इस दिन आपको सारे सौदे कटते हुए देखने को मिलते हैं जो एफ एन ओ क्षेत्र से होते हैं एंड जो भी देखिए वो होते हैं वो सब कटने के बाद देखिए मार्केट में क्या होता है ना, मोमेंटम बनता है। और मोमेंटम जो भी बनता है देखिए वो एक साइड हमेशा ज़्यादा बनता है। यानी इस दिन आप मान के चलिए जब भी वीकली एक्सपायरी हो या फिर मंथली एक्सपायरी हो, मार्केट में मोमेंटम अगर वो रेड साइड पे बनता है तो रेड साइड पे भी ज़्यादा होता है, अगर ग्रीन साइड पे बनता है यानी तेज़ी की साइड बनता है तो तेज़ी के साइड भी ज़्यादा होता है। देखिए इस बार का देखिए जो माना जा रहा है कि इस बार जो आ, कह सकते हैं कि मंथली एक्सपायरी है वो ज़्यादातर ग्रीन साइड रहनी चाहिए। अब ग्रीन साइड क्यों क्यों? बिकॉज देखिए मार्केट ने पहले से एक बहुत बड़ी गिरावट दिखा दी है और मार्केट में अभी जो माना जा रहा है कि मार्केट में तेज़ी ज़्यादा बनती हुई देखने को मिलेगी एज सच गिरावट। तो अगर देखिए ऐसा होता हुआ देखने को मिलता है तो definitely Tata power can go for 245 targets. 245 targets basically देखिए यहाँ पे अचीव होते हुए देखने को मिल सकते हैं। आज भी अगर आप देखेंगे एक बार इसका देखिए पूरा आपको कैंडल स्टिक पैटर्न दिखाता हूँ। देखिए TATA POWER का पूरा डेली टाइम फ्रेम का चार्ट है। अब यहाँ पर आपको साफ-साफ देखने को मिलेगा स्टॉक में एक बढ़िया तेज़ी हुई थी इन लेवल से, यानी मार्केट में अगर आप देखेंगे तो गिरावट बनी थी पहले, बट स्टॉक ने एक बहुत बढ़िया सपोर्ट लिया था और जो वो जो लेवल क्रिएट हुए थे यहाँ पर वो हुए थे अराउंड टू हंड्रेड एंड थ्री के बेसिकली। ओके, दो सौ तीन रुपये से अगर आप देखेंगे तो स्टॉक ने यहाँ पे सपोर्ट लिया। देन उसके बाद देखिए बाउंस बैक जो आया था वो तगड़ा आया था। लेकिन अभी अगर आप देखेंगे मार्केट के अंदर जो दो तीन दिन से एक सिनेरियो क्रिएट होता हुआ देखने को मिला है वो बेसिकली एक ऐसा सिनेरियो है जहां पर गिरावट आपको ज़्यादा होती हुई देखने को मिली है। देखिए बहुत तेज़ी से नीचे आता हुआ देखने को मिला है, बट ये सबसे बड़ा रीज़न क्या है, जैसे आपको कहा कि मार्केट था। आज देखिए जिस प्रकार की कैंडल फॉर्म आपको होती हुई देखने को मिली है, आपको खुल देखिए खुलता हुआ डेफिनेटली ऊपर देखने को मिला, बट एक बार लो इसके नीचे का लगाया था, बट आज उस लो से देखिए जिस प्रकार की रिकवरी दिखाई वो बहुत बढ़िया थी। एंड मार्केट में देखिए मुझे लगता है कि जो तेज़ी होती हुई देखने को मिली है वो डेफिनेटली एक सर्टेन तेज़ी है। एंड यहाँ से वापस से देखिए जो फॉर्मेशन है वो अभी डेफिनेटली गिरता हुआ देखने को मिल रहा है, बट एक दो कैंडल मुझे लगता है कि वापस से यहाँ पर बनती हुई देखने को मिल सकती है। लेकिन बेसिकली हर्डल है दो सौ पचास रुपये का। दो सौ पचास रुपये का हर्डल बहुत ज़्यादा बड़ा हर्डल है। एंड मुझे लगता है कि अगर स्टॉक को 250 का हर्डल ब्रेक करना है, अगर इस बार दोस्तों रिकवरी आती है तो अगर 250 का हर्डल ब्रेक हो जाता है देन डेफिनेटली देखिए स्टॉक में बड़ी तेज़ी हो सकती है और बड़ी तेज़ी के बाद स्टॉक यहाँ से आपको बढ़िया तेज़ी से बढ़ता हुआ देखने को मिल सकता है। तो मुझे लगता है कि देखिए TATA POWER के अंदर रिकवरी आ रही है, ले सकते हैं। करना क्या है मंडे के लिए, माफ़ कीजिएगा ट्वेंटी सेवन्थ के लिए, ट्वेंटी सेवन को मुझे लगता है कि स्टॉक बेसिकली दो सौ पैंतालीस रुपये तक आपको जाता हुआ देखने को मिलेगा। एक स्टॉप लॉस लगाना है दो सौ पैंतीस रुपये का। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा, अगर लगा तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल से नए जुड़े सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends watching this video.